Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लेकर आए हैं ढोकले की एक बड़ी ही आसान सी और स्वादिष्ट रेसिपी। Dhokla सभी को ही पसंद होता है और ये जितना खाने में स्वादिष्ट होता है, पचाने में उतना ही आसान भी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इसके लिए हमने एक कटोरी बेसन लिया है और उसके अंदर हमने तीन चौथाई या आधी कटोरी ले सकते हैं दही और उसमें बाकी का पानी मिला करके हम इसको लस्सी या छाछ की तरह से बना लेंगे और पतला सा इसका घोल हम तैयार करके इसको हम बेसन में मिलाएँगे। एक बड़े बर्तन में बेसन को डालेंगे और उसके अंदर ये जो हमने दही से लस्सी बनाया है इसको हम मिलाएँगे। बड़े आराम से और ध्यान से हम इसको मिलाएँगे ताकि कहीं पर भी कोई भी गुठलियाँ इसमें ना बने। और थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे और थोड़ी सी इसमें हम हल्दी डालेंगे। हल्दी थोड़े कलर के लिए डालेंगे और नमक अपने स्वाद के अनुसार हम डालेंगे और इसका एक बहुत ही अच्छा सा घोल तैयार कर लेंगे। जब इस घोल को हम मिला रहे होंगे तो उसको केवल एक ही डायरेक्शन में हमने घुमाना है, दोनों तरफ इसको नहीं घुमाना, इससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। और जो हमारा बैटर है वो इस टाइप का होना चाहिए कि ऐसे उंगली से हम करें तो उसके ऊपर निशान बन जाए। और इसको अब हम ढक कर के रख देंगे। अगर हम इसको एक घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए रखते हैं तो और भी अच्छा है। और एक पतीले में हम पानी गर्म होने के लिए रखेंगे और बर्तन में चिकना घी या तेल लगा कर रखें। और अब हम इस घोल को लेंगे दस पंद्रह मिनट के बाद या आपने जितनी भी देर इसको रखा है, इसमें अब हम एक बार फिर से इसको घुमाएंगे और इसके अंदर हम eno का एक सैशे पूरा डाल देंगे। पूरा एक सैशे eno का इसके अंदर डाल के हम इसको मिलाएंगे और इसको तुरंत ही, ये देखिए इस तरह से झागदार हो जाएगा। और इसको तुरंत ही जो हमने चिकना किया हुआ बर्तन है उसके अंदर डाल के रख देंगे और पानी हमारा उबल रहा है उसके अंदर हम इसको ढक करके रख देंगे। पंद्रह बीस मिनट के बाद हमारा ये घोल बिल्कुल तैयार हो जाएगा ढोकले के रूप में। इसको हम चेक कर सकते हैं इस तरह से। अभी ये हमारा घोल थोड़ा सा कच्चा है तो हम इसको फिर से ढक देते हैं और पाँच सात मिनट के लिए उसको और पकाएंगे। तो अब हम इसके अंदर एक पिक के साथ, टूथपिक के साथ इसको चेक करेंगे तो ये बिल्कुल पक गया है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है।
तो अब ये हमारा बिल्कुल तैयार है। इसको चाकू के साथ हम चारों तरफ से ऐसे हिला लेंगे और दूसरा एक प्लेट इसके ऊपर रख के इसको उल्टा करके इस तरह से निकाल लेंगे। और ये हमारा कितना spongy सा एक Dhokla तैयार हो गया है। एक स्पंज पूरी तरह से तैयार है। अब हम इसको कट करेंगे। इसको हम अपनी मर्ज़ी से, अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। और कट करने के बाद हम इसको रख लेंगे या आप इसको बाद में भी काट सकते हैं। और ये एकदम से देखिए कितना spongy बना है। अब हम इसके लिए एक तड़के को तैयार करेंगे। तड़का बनाने के लिए हम एक पैन लेंगे। पैन में हमने घी, तेल जो भी आपकी इच्छा हो वो इसमें डाल सकते हैं। उसको गर्म करेंगे और उसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी राई, मोटे वाली और छोटे वाली, थोड़े से दस पंद्रह कड़ी पत्ते और हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को बीच से कट करके हमने इसके अंदर डाला है और उसको थोड़ा सा भून के इसको हम पानी मिलाएँगे इसके अंदर और थोड़ी सी इसके अंदर हम मिला देंगे एक नींबू का रस। एक नींबू का रस मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ी सी चीनी डालेंगे ताकि इसमें थोड़ी सी हल्की सी मिठास आ जाए। इसके लिए मैंने दो चम्मच इसमें चीनी डाली है, जो डेली यूज़ की हमारी चमचे होती है, वो दो चम्मच चीनी की डाली है। और इसको हम ये जो हमने कट करके रखे हैं स्पंज ढोकले के, इसके ऊपर से डालेंगे, स्प्रेड करेंगे और ये हमारा Dhokla बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। देखने में बहुत सुंदर लग रहा है और खाने में भी उतना ही ये टेस्टी है। तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर अवश्य कीजिए। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।